अपैरेंटली रनवीर ने ये क्लेम किया है कि राम लीला में देपिका के साथ उनकी सबसे लंबी किस है और हिंदी सिनिमा की ये पैस्ट किस मानी जाएंगी लेकिन सेंसर बोर्ड ने इस होट स्टीमी सीन पर कैंची चला दी और 12 कट्स की डिमांड की केर ओडियंस के लिए ये बुरी खबर है कि उन्हें स्टीमी होट सीन्स देखने को नहीं मिलेंगे लेकिन आफस्क्रीन रनवीर को दिपिका के साथ बॉंडिंग और किस करने की प्रैक्टिस तो मिल गई प्रुमर ये भी है कि एक इंटर्वी में रनवीर ने कहा है कि हां मुझे लोग कभी-कभी गलती से रनवीर कपूर समझ लेते हैं मीडिया न जब उनसे पूचा कि क्या दिपिका ने कभी गलती से आपको रनवीर बुलाया है तो रनवीर ने बड़े कूल अंदास सिखा अगर दिपिका मुझे रनवीर के नाम से पुकारेगी तो मैं एम्बैरिस्ट हो जाओंगा हम भी यह उमीद करते हैं कि दिपिका रनवीर सिंग को सपने में भी रनवीर कपूर ना समझ ले